जय हिंद। है Jharkhand board class 10 यानी कि मैट्रिक के छात्रों के बोर्ड एग्जाम 2024 का उर्दू का प्रश्न पत्र, जिसका एग्जाम आज हुआ है और आप लोग एग्जाम दे करके अपने घर भी लौट चुके हैं। और बच्चों, मैं आज इस वीडियो के माध्यम से इसमें दिए गए सभी तीसों ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर एक एक करके आप सभी छात्रों को बताऊंगा। तो चलिए आप लोग तैयार हो जाइए और सीरियल नंबर 1 से लेकर के 30 तक के सभी प्रश्नों के उत्तर को मिलाना शुरू कीजिए और देख लीजिए कि 30 में से आपने कितने प्रश्नों का सही जवाब दे करके आया है और कितने प्रश्नों का गलत जवाब दिया है। और बच्चों, हमने यहाँ पर आपके लिए जो ये उत्तर तैयार किया है तो ये अपने विद्यालय के जो उर्दू शिक्षक हैं उसके सहयोग से तैयार किया है। और हम अभी आप लोगों को इस वीडियो में जो आपका प्रश्न संख्या 1 से 30 तक का, तो सबका संख्या बताएंगे और साथ ही साथ उसका जो सही उत्तर होगा उसका ऑप्शन बताते जाएंगे। तो आप लोग शुरू से लेकर के अंत तक सभी प्रश्नों के उत्तर को मिलाते चलिए और देखिए कि आपने 30 में से कितने प्रश्नों का सही जवाब देकर के आया है। और बच्चों, यहाँ पर आपका जो पहला प्रश्न पूछा गया था तो पहले प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पहले प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा। इसके बाद बच्चों आपका जो दूसरा प्रश्न पूछा गया है तो दूसरे प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दूसरे प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? Option number C. इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया है तीसरा प्रश्न, तो तीसरे प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरह से हम लोगों ने कुल मिलाकर के तीन प्रश्नों के उत्तर को मिलाया। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया था चौथा प्रश्न, तो चौथे प्रश्न का आपका सही उत्तर क्या होगा? तो बच्चों इसका जो सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। इसका बाद बच्चों आपका जो पांचवा प्रश्न पूछा गया था तो पांचवें प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और इसके बाद छठे प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरह से छह प्रश्नों के उत्तर को हम लोगों ने देखा। इसके बाद बच्चों आपका जो सातवां प्रश्न पूछा गया है तो सातवें प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद बच्चों आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया है आठवां प्रश्न, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद आपका जो नौवां प्रश्न है तो नौवें प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरह से हम लोगों ने नौ प्रश्नों के उत्तर को मिलाया। इसके बाद बच्चों आपका जो अगला प्रश्न है यानी कि दसवां प्रश्न है, तो दसवें प्रश्न का आपका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दसवें प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो ग्यारह नंबर वाला प्रश्न है तो ग्यारहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। और इसके बाद बारहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो तेरहवां प्रश्न पूछा गया है तो तेरहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इसके बाद बच्चों आपका जो चौदहवां प्रश्न है तो चौदहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। और इसका बाद पंद्रहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह से हम लोगों ने पंद्रह प्रश्नों के उत्तर को मिला लिया है। और इसके बाद आपका जो अगला प्रश्न है यानी कि सोलहवां प्रश्न, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए।
इसका बच्चों आपका जो सत्रहवां प्रश्न है तो सत्रहवें प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और इसके बाद अठारहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरह से हम लोगों ने कुल मिलाकर के 18 प्रश्नों के उत्तर को मिला लिया है। और बच्चों हम आगे बढ़ें इससे पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अपने प्यारे प्यारे हाथों से इस यूट्यूब चैनल का जो लाइक बटन है उसको दबा दीजिए और साथ ही साथ इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि ठीक इसी तरह से मैं आप लोगों को हेल्प कर सकूं। इसके बाद बच्चों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपका जो उन्नीसवां प्रश्न है तो उन्नीसवें प्रश्न का आपका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो बीसवां प्रश्न पूछा गया है तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये। और इसके बाद जो इक्कीसवां प्रश्न आपका पूछा गया था तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरह से हम लोगों ने 21 प्रश्नों के उत्तर को मिला लिया। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया है बाईसवां प्रश्न, तो बाईसवें प्रश्न का आपका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसका तेईस नंबर वाला जो प्रश्न आपका पूछा गया था तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। इसका बच्चों चौबीसवें प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरह से हम लोगों ने चौबीस प्रश्नों के उत्तर को मिला लिया है। इसका बच्चों आपका जो अगला प्रश्न है पच्चीसवां प्रश्न, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद आपका जो छब्बीस नंबर वाला प्रश्न है तो छब्बीसवें प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। और इसके बाद नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है सत्ताईस नंबर का, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये। तो इस तरह से हम लोगों ने सत्ताईस प्रश्नों के उत्तर को मिला लिया है। बच्चों ये जो प्रश्न पत्र है हमको पता है कि आप लोगों के पास नहीं है, आप लोगों का स्कूल में ही जमा हो चुका है, फिर भी आप लोग अपने याददाश्त से मिलाते जाइए कि आप लोगों ने तीस में से कितने प्रश्नों का सही जवाब देकर के आया है। और बच्चों इसके बाद आपका जो अट्ठाईसवां प्रश्न है तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। और इसके बाद आपका जो उनतीस नंबर वाला प्रश्न पूछा गया था तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अट्ठाईस और उनतीस। और साथ ही साथ आपका जो अंतिम प्रश्न है यानी कि तीसवां प्रश्न, तो इसका भी सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो बच्चों इस तरह से हम लोगों ने यहाँ तक के कुल मिलाकर के तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर को मिला लिया जो आपके आज के बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था। तो बच्चों आप लोगों का तीस में से कितने प्रश्नों का उत्तर सही गया था आप लोग कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए। और बच्चों ठीक इसी तरह से आपका जो बाकी एग्जाम बाकी यानी कि सोशल साइंस है, इंग्लिश है, मैथ है, साइंस है, सोशल साइंस जो भी है, तो उसके उत्तर को इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपसे छात्रों को तुरंत के तुरंत पहुंचाऊंगा। इसीलिए बच्चों आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपसे छात्रों तक पहुंच जाए और आप लोग तुरंत के तुरंत उस वीडियो को देख सकें। तो बच्चों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand. Thank you, best of luck, bye bye.